इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Gonablok 100 Capsule का उपयोग मासिक धर्म की विभिन्न समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है, जिसमें दर्दनाक या अनियमित माहवारी, मासिक धर्म से पहले तनाव, पीएमटी, सौम्य फाइब्रोसाइटिक स्तन रोग, दर्दनाक स्तन रोग और एंडोमेट्रिओसिस नामक स्थिति शामिल है। Gonablok 100 Capsule भोजन के साथ या बिना भोजन किए लिया जा सकता है, लेकिन अधिक से अधिक लाभ पाने के लिए इसे एक ही समय पर लें। इसे आपके डॉक्टर की सलाह के रूप में लिया जाना चाहिए। खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने की कितनी आवश्यकता है। एक गिलास पानी के साथ गोलियों को पूरा निगल लें। आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक यह आपके लिए निर्धारित है। इस दवा के सबसे आम Side effects में वजन बढ़ना, बालों का झड़ना, आवाज़ में बदलाव, मुहासे और अनियमित मासिक धर्म शामिल हैं। अगर ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर लगते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। यदि आप गर्भवती हो जाती हैं तो आपको इसे लेना बंद कर देना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं। अगर आपको कभी भी आपके रक्त परिसंचरण में कोई समस्या हुई है या आपको मधुमेह या माइग्रेन है। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई दवाएं इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। आपका डॉक्टर रक्त कोशिकाओं, लीवर और थायराइड के ठीक से काम कर रहे हैं, इसकी जांच के लिए नियमित रूप से रक्त परीक्षण कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।